Once again welcome you all at online YouTube channel of Future Defence Academy. एक बार फिर से आप सभी का FUTURE DEFENCE ACADEMY के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। और यहाँ पर आप लोगों के लिए एक सरप्राइज रहने वाला है, और ये सरप्राइज है हमारी स्पेशल क्लास, या ऐसे कह सकते हैं career defining class, the class tenth. जो क्लास टेंथ होती है वो करियर डिफाइनिंग क्लास होती है इन एवरी स्टूडेंट्स लाइफ। आप किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं तो आपकी जो टेंथ होगी वो क्या होगी? करियर डिफाइनिंग, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट टाइम आप लोग बोर्ड्स देते हैं। क्या देते हैं? बोर्ड्स एग्जाम्स देते हैं। ठीक है, जो बच्चे सीबीएसई के अंदर हैं वो तो फर्स्ट टाइम ही देते हैं। बेसिकली राजस्थान बोर्ड या कुछ स्टेट बोर्ड्स में फिफ्थ या एट्थ बोर्ड्स होती हैं, बट जो मेन एग्जाम होता है वो टेंथ क्लास का होता है, जिसमें थोड़ा सा क्या होता है, आपको थोड़ा सा प्रेशर फील होता है। फर्स्ट टाइम प्रेशर कब फील होता है? रियलिस्टिक प्रेशर। एग्जाम्स का प्रेशर आपके दिमाग में जरूर चलेगा क्योंकि आप स्टूडेंट हो यार, अगर एक छोटा सा टेस्ट भी होगा ना तो आपके दिमाग में वो बात रहेगी, लेकिन मेन प्रेशर टेंथ का एग्जाम शुरू करता है। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि टेंथ के अंदर, और टेंथ के अंदर हम सबसे टफ सब्जेक्ट जो बच्चों को लगता है, होता नहीं है, बच्चों को लगता है, कौन सा लगता होगा? सभी आंसर करके बता सकते हैं कमेंट के अंदर। मैथमेटिक्स। और क्यों लगता है ये उनकी अपनी अपनी थ्योरी है, पता नहीं क्या कारण है। बच्चे क्या करते हैं सर, मैथमेटिक्स, इसका कहने का मतलब है, देखो मैथे मतलब क्या होता है, माथो। मार मारवाड़ी अगर हम बात करें कि हम जहां से बिलोंग करते हैं राजस्थान मारवाड़ी, उसमें माथे का मतलब होता है सिर, ठीक है, इसका मतलब होता है में, मतलब सिर में। और टिक्स का मतलब होता है, अभी देखो ऐसे मैं यूं कर लूंगा ना, सर के अंदर देखो सलवटें पड़ जाएगी यूं, क्रोध वाली मुद्रा। तो जो सब्जेक्ट पढ़ के सिर के अंदर इस तरीके से आ जाए ना कि यार सर यूं हो जाए, तो वो होता है मैथमेटिक्स। बेसिकली कुछ लोग इसकी डेफिनेशन इस तरीके से देते हैं, या कुछ लोग कहते हैं मेरी आत्मा तुझे हमेशा सताएगी। जो मैथ्स होता है उसको क्या कहते हैं, मेरी आत्मा तुझे हमेशा सताएगी, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। इन दोनों फियर्स को हम बहुत अच्छे से दूर करने वाले हैं इस क्लास के थ्रू, और हम टॉपिक भी आपका सबसे टफ उठाने वाले हैं, दैट इज द ट्रिग्नोमेट्री। यहां से आपकी मेन क्लास स्टार्ट होने वाली है, दैट इज ट्रिग्नोमेट्री। त्रिकोणमिति बोलते हैं इसे हिंदी के अंदर। तो भैया ट्रिग्नोमेट्री आपका सबसे टफ चैप्टर है और आप पहली बार पढ़ रहे हैं। अगर आप क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं, टेंथ के स्टूडेंट हैं, तो आप इस चैप्टर को फर्स्ट टाइम रीड कर रहे हैं, जिसको कहते हैं ट्रिग्नोमेट्री। ठीक है भाई, अब जाते हैं इसके ऊपर भाई कि क्या है ये, क्या चीज है ये, क्या बला है। तो देखो ये आपकी बनी है ग्रीक वर्ड से। कौन से वर्ड से? ग्रीक वर्ड से। कौन कौन से ग्रीक वर्ड्स हैं? द फ़र्स्ट इज़ ट्राइगनॉन। क्या? Trigonon. Okay sir. And second is ये मैट्री है ना, देखो ये वाला, पहला है ट्राइगनॉन, वो बना इस ट्रिग्नो से। ट्रिग्नो से क्या बना है? ट्राइगनॉन, या ऐसे कह सकते हो ट्राइगनॉन से ट्रिग्नो बना है। और दूसरा वर्ड होता है मैट्रॉन। ठीक है, ट्राइगनॉन का मतलब क्या होता है? ट्राइगनॉन का मतलब होता है थ्री। देखो ट्राई का मतलब होता है थ्री, इसका मतलब होता है एंगल्स, एंड यहां पे प्लस इसका मतलब होता है मेजरमेंट। देखो जो ट्राई वर्ड है उसका मतलब चाहे आप फिजिक्स में पढ़े या बेसिकली आप केमिस्ट्री के अंदर पढ़ते हैं, कार्बन वाले टॉपिक के अंदर भाई टेट्रा ट्राई इस तरह की चीज पढ़ते हैं केमिस्ट्री के अंदर, तो ट्राई का मतलब थ्री, इस गोनॉन का मतलब हो जाएगा एंगल्स, मतलब ट्रिग्नॉन का मतलब क्या हो गया थ्री एंगल्स, एंड मैट्रॉन का मतलब हो गया मेजरमेंट। तो बेसिकली मैं ऐसा लिख सकता हूं, the branch of mathematics in which we deals with angles, measurement and sides of a triangle. Basically क्या कहना चाहता हूं, the branch of mathematics in which we deals with angles, measurement and sides of a triangle. इनकी जो बात करते हैं ना कि भाई एक ट्राइंगल है सपोज कोई, और उसके अंदर हम बात करेंगे एंगल्स, मेजरमेंट या साइड्स की या उनसे रिलेटेड प्रॉब्लम्स की, तो हम क्या डिस्कस कर रहे हैं? हम डिस्कस कर रहे हैं उस समय में ट्रिग्नोमेट्री, उस पर्टिकुलर टाइम के अंदर हम ट्रिग्नोमेट्री की बात कर रहे हैं। अब देखो ट्राइंगल्स तो हम बहुत टाइम से पढ़ते हुए आ रहे हैं, लेकिन जो ट्रिग्नोमेट्री का कंसेप्ट है, जो ट्रिग्नोमेट्री की अपने कहते हैं कि भी बात है, वो कहाँ यूजफुल होगी, कहां पर ट्रिग्नोमेट्री लगेगी और कहां पर ट्रिग्नोमेट्री नहीं लगेगी, इसके लिए क्या जरूरत है, इसके लिए क्या नेसेसरी कंडीशन है कि भाई ट्रिग्नोमेट्री किस ट्राइंगल में लगेगी किस में नहीं लगेगी। तो आपको ध्यान में रखनी है बात कि भैया ट्रिग्नोमेट्री के लिए राइट एंगल ट्राइंगल, कौन सा राइट एंगल ट्राइंगल। देखो मैं हिंदी में टर्मिनोलॉजी को बता दूंगा, कोई हिंदी मीडियम का बच्चा देख रहा है तो, लेकिन राइट एंगल ट्राइंगल को समकोण त्रिभुज बोलते हैं, लेकिन आप इंग्लिश के वर्ड्स को भी पकड़ने की कोशिश करें। राइट एंगल ट्राइंगल, ठीक है। अब बेसिकली बच्चे पूछते हैं राइट एंगल ट्राइंगल क्या होता है, तो बचपन से सीखते आ रहे हैं इस तरीके का एक ट्रायंगल होता है, ठीक है, उसको राइट एंगल बोलते हैं, और ये वाला जो एंगल होता है ये 90 डिग्री होता है, ठीक है। कितने डिग्री का होता है? 90 डिग्री का। और जो सबसे लॉन्गेस्ट साइड है, सबसे लॉन्गेस्ट साइड क्या होती है इसके सामने? ये होती है एच, यानी कि हाइपोटेनियस, और इसे हिंदी में कहते हैं कर्ण। ये सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है। Longest side of a right angle triangle is known as या इज कॉल्ड एज आपका hypotenuse. The longest side of a right angle triangle is known as hypotenuse. ठीक है सर। अब एक बंदा आया था जिसके कारण हमें ट्रिग्नोमेट्री पढ़नी पड़ रही है, उसका नाम था पाइथागोरस। अगर पाइथागोरस नहीं आता तो ट्रिग्नोमेट्री नहीं आती, इलेवन ट्वेल्थ में ट्रिग्नोमेट्री का यूज नहीं आता, मैथ्स का एक बहुत बड़ा पोर्शन सॉल्व हो जाता, पढ़ना नहीं पड़ता। लेकिन पाइथागोरस नहीं आता तो कोई साइथागोरस आता, कोई ना कोई तो आके कीड़े करता ही करता। तो बात कर रहे हैं हम पाइथागोरस की, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है सर, पाइथागोरस थ्योरम की बात कर रहे हैं। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलती है कि sum of square of two sides is equal to the sum of, sorry, sum of square of two sides is equal to the square of third side या अदर साइड्स। दैट मींस हम पढ़ते हुए आए हैं P square plus B square is equals to H square, यानी कि यहां पे पी है आपका परपेंडिकुलर, बी है आपका बेस और एच है आपका हाइपोटेनियस। बोले तो ये आपका परपेंडिकुलर यानी लंब है, ये आपका बेस यानी कि आधार है, ये आपका हाइपोटेनियस यानी कि कर्ण हो गया। ठीक है, अब सर आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो आप ये नहीं बता सकते अभी तक कि भाई परपेंडिकुलर कौन सा होगा और बेस कौन सा होगा। हाइपोटेनियस का बता सकता हूं कि भाई ये लॉन्गेस्ट साइड है, ये हाइपोटेनियस हो जाएगी। ये वाली जो साइड है ना, देखो ये वाली, ये लॉन्गेस्ट है तो ये हाइपोटेनियस हो जाएगी। लेकिन मैं यही नहीं बता सकता कि भाई परपेंडिकुलर कौन सा होगा और बेस कौन सा होगा। वो कैसे पता लगेगा? तो वो देखिए ऐसे पता लगेगा कि भाई एंगल कैसे बन रहा है, सॉरी हाँ कैसे पता लगेगा? देखो सपोज मैं बात करता हूं, मैं इसे एंगल को ले लेता हूं, ठीक है, थीटा, ये मेरा एंगल है, कौन सा? थीटा। ठीक है सर, अब इस थीटा, ये जो थीटा है ना, इस थीटा से डिसाइड होगा कि कौन सा परपेंडिकुलर है और कौन सा बेस है। देखिए जो थीटा है उसके सामने वाला क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर। क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर। और जिस पे दो एंगल्स हैं, दोनों एंगल्स जिसके ऊपर बने हुए हैं वो बेस हो जाएगा। तो ये वाली चीज हो गई बेस। तो यहाँ से एक चीज समझ में आई कि थीटा के कॉरस्पॉन्डिंग जो सामने वाली साइड है, थीटा के कॉरस्पॉन्डिंग सामने वाली साइड है वो परपेंडिकुलर, जिस पे 90 डिग्री और थीटा दोनों बने हुए हैं वो बेस होता है, और सबसे लॉन्गेस्ट साइड हाइपोटेनियस होती है। ये बात क्लियर है। <clears throat> सॉरी, थोड़ा सा गला खराब है, मैनेज कीजिएगा। अब देखिए आपके दिमाग में एक क्वेश्चन यहाँ पे राइज हो रहा होगा और होना भी चाहिए कि सर अगर इसी ट्रायंगल के अंदर पॉसिबिलिटी कुछ इस प्रकार आ जाए या कुछ ऐसी पॉसिबिलिटी आ जाए कि सर ये तो 90 डिग्री है, ये आपका एच यानी हाइपोटेनियस है, यहाँ पे थीटा आ जाए, कहाँ पे आ जाए, थीटा यहाँ पे आ जाए, तब क्या केस बनेगा? तो मैंने कहा कि थीटा ही डिसाइड करेगा कि कौन परपेंडिकुलर है या कौन बेस है। जैसे आपके घर में आपके दादाजी या दादी जी होते हैं, या एक कोई ऐसा पर्सन जिसकी चलती है, या फॉर that matter father हैं या ताऊजी वगैरह जो भी हैं जिसकी चलती है, उसी से हर डिसीजन उससे पूछ के लिया जाता है कि भाई कोई भी डिसीजन लेना है, बाहर जाना है, ये करना है, वो करना है, कुछ भी नया लेना है, तो कोई एक ऐसा डिसीजन पर्सन या डिसाइसिव पर्सन जो सारे के सारे डिसीजन लेता है, आप उसको क्या करते हो, मस्का मारते हो कि सर ऐसा कर लें क्या, यूँ कर लें क्या, ऐसा करवा दें क्या, करते हो ना ऐसा। तो यहाँ पे वो स्पेशल पर्सन कौन है, थीटा। तो थीटा क्या करेगा, डिसाइड करेगा। थीटा के कॉरस्पॉन्डिंग साइड कौन सी, परपेंडिकुलर, ये बात कर चुके हैं। तो ये साइड हो गई परपेंडिकुलर, और दोनों एंगल्स किस पे हैं, देखो 90 और एंगल इस पे है, तो बेस ये हो जाएगा। तो देख लीजिए थीटा बदलोगे कंडीशंस बदल जाएगी। कहते हैं ना भाई नजरिया बदलो नजारे बदल जाएँगे। तो यहाँ पे थीटा ये था तो परपेंडिकुलर और बेस ये हो जाएगा, थीटा ये हुआ तो परपेंडिकुलर और बेस ये हो जाएगा, थीटा बदलेगा तो परपेंडिकुलर और बेस चेंज हो जाएगा। राइम कर रहा हूँ ना कि भाई नजरिया बदलो नजारे बदल जाएँगे, थीटा बदलो परपेंडिकुलर और बेस बदल जाएँगे। ऐसे कनेक्ट करके पढ़ा करो, शुरू शुरू में अच्छा लगेगा, बाद में रटीत जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली आपका जो परपेंडिकुलर और बेस है वो किस पे डिपेंड करता है ये आपको पता लग गया है। मैं सीधा नहीं बोल सकता, सीधा ऐसे कोई ट्रायंगल दिया हुआ है और 90 ये दे रखा है तो ये तो हाइपोटेनियस है, करेक्ट है बात, बट परपेंडिकुलर कौन सा है और बेस कौन सा है वो मैं नहीं बोल सकता। पहले मुझे सिर्फ इस बारे के अंदर पता था, इस आइडेंटिटी के बारे में पता था, तो मैं बोलता था कि ये परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस होता है और मैं ऐसे ही नाम दे देता था। लेकिन क्योंकि अब मैंने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ लिया है या पढ़ा दिया है आप लोगों को, तो ध्यान रखिएगा जो थीटा होता है वो डिसाइड करता है कि कौन परपेंडिकुलर होगा और सॉरी कौन बेस होगा? थीटा के कॉरस्पॉन्डिंग सामने वाला साइड होगा परपेंडिकुलर, जिस पे दोनों एंगल होंगे वो base, same with that condition. तो यहाँ पे परपेंडिकुलर और बेस क्या होता है राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर, ये बात क्लियर हो चुकी है। अब देखिए भाई, आपका नाम भी तो कुछ ना कुछ होता है ना, कुछ ना कुछ तो नाम होगा आप लोगों का, राम श्याम घनश्याम, जैसे मेरा नाम दिव्यांशु है, तो इनका भी नामकरण करना पड़ेगा, नहीं तो बुरा मान जाएँगे ना। तो इनका भी नामकरण करते हैं। आइए पहले एक अच्छा सा फोटो बनाते हैं, किसका, यहां बनाते हैं राइट एंगल ट्रायंगल का। ठीक है, थोड़ा अच्छा नहीं बन रहा है मुझसे तो हंसे नहीं, समझने की कोशिश कीजिए। ठीक है सर, ये 90 डिग्री, मैंने ये थीटा लिया। अच्छा एक बात और बताइए कि मैं इसका एरो ऐसा ही क्यों दिखाता हूं कि भाई मैं एरो ऐसे दिखा रहा हूं, ऐसे क्यों नहीं दिखा रहा? तो ये कॉन्सेप्ट है सिक्स क्लास का लाइंस एंड एंगल से बिलोंग करता हुआ कि जो हमेशा एंगल का मेजरमेंट होता है वो एंटी क्लॉकवाइज होता है, घड़ी की उल्टी दिशा में होता है। देखो घड़ी कैसे चलती है, ऐसे चलती है ना घड़ी यूं, और एंटी क्लॉक मतलब क्या हुआ, जो आपकी क्लॉक है उसके रिवर्स डायरेक्शन में, इस तरीके के डायरेक्शन। तो एंगल का फॉर्मेशन हमेशा एंटी क्लॉकवाइज होता है, इसलिए मैं एंगल हमेशा ऐसे बनाता हूं। अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एंगल ऐसे क्यों बनता है। मैथ्स में हर चीज का लॉजिक होता है। आप बुक्स में जैसे एंगल देखते हो ना, तो बुक में ऐसा बना हुआ आता होगा कि सर ऐसा बना हुआ था, कैसा बना हुआ था कि सर ऐसा एरो जैसा बना हुआ था, मतलब समझ में नहीं आया, पर पूछ नहीं पाते कि इतनी बेसिक सी बात होगा, मिसप्रिंट हो गया होगा। लेकिन रीजन ये होता है कि एंगल्स एंटी क्लॉकवाइज मेजर करते हैं, इसलिए ऐसा लिखते हैं। थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर यानी पी, ये आपका बेस जिसपे दोनों एंगल है, सबसे लॉन्गेस्ट साइड हाइपोटेनियस। यहां तक की बात हो गई खत्म। अब हम इनका नामकरण करेंगे प्यारा प्यारा। तो देखो सुनो बात को ध्यान से कि भाई पॉसिबिलिटीज कितनी कितनी हो सकती है। तो सबसे पहली पॉसिबिलिटी हो सकती है P अपॉन एच, ठीक है भाई, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। इसको क्या लिखूं, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। सेकंड क्या हो सकती है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस एक पॉसिबिलिटी। भाई पॉसिबिलिटीज कितनी हो सकती है वो हम काउंट कर रहे हैं पहले। फिर क्या हो सकता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस।
अब देखो तीन पॉसिबिलिटी हो गई, क्या? Perpendicular upon hypotenuse, base upon hypotenuse और परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब रिवर्स ऑर्डर की पॉसिबिलिटी देखते हैं कौन कौन सी हो सकती है। तो देखिए आगे देखते हैं क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है। ये हो गई, यहीं पे कर लें क्या? चलो नेक्स्ट पे करते हैं, चलो एक और आ जाएगी यहाँ पे। उल्टा करते हैं, बेस अपॉन परपेंडिकुलर करके देखते हैं। जो बच्चे पहले कहीं पढ़ चुके हैं वो सोच रहे होंगे सर क्या कर रहे हैं, सीधा फॉर्मूला क्यों नहीं बता रहे। ठीक है, एक और क्या हो सकती है, हाइपोटेनियस अपॉन बेस, और एक हो सकती है हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर। क्या हो सकती है? हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर। ठीक है बात। तो अब मुझे एक बात बताइए, क्या इनके अलावा कोई पॉसिबिलिटी आपको दिख रही है क्या? देखो पहली पॉसिबिलिटी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस हो गई सर, दूसरी बेस अपॉन हाइपोटेनियस हो गई सर, तीसरी परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो गई सर। अब ये तीनों पॉसिबिलिटी तो हो गई। अब उल्टी करके देख लेते हैं, मतलब रेसिप्रोकल करके देख लेते हैं। बेस अपॉन परपेंडिकुलर हो गया सर, बेस अपॉन हाइपोटेनियस हो गया sir, sorry hypotenuse upon base हो गया सर, हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर हो गया सर। इसके अलावा कोई भी रेशियो नहीं निकलेगा, निकाल दो तो बता देना। अब देखो बनाएँगे एक प्यारी सी टेबल जो आप लोग स्कूल्स में भी सीखते हैं और मेरे बनाते ही आप कहेंगे सर अब समझ में आया। क्या समझ में आया? अब समझ में आया। पढ़ ले बेटा पढ़ ले, हार्ड हार्ड बुक्स। ठीक है, या इसका जो सबसे मस्त वर्जन लोगों को लगता है वो लगता है पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक है, खैर किसी नेशन के साथ ऐसा नहीं रखे, लेकिन पाकिस्तान के साथ रख सकते हैं, खुली चुनौती है तुम्हें, <laughs> खुली छूट है। बाकी किसी से ऐसा ना रखें, पाकिस्तान चाइना से रखा करें। पढ़ ले बेटा पढ़ ले, हार्ड हार्ड बुक्स, या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। तो देखो बेसिकली छह ही रेशियो होते हैं। क्यों? क्योंकि सिक्स पॉसिबिलिटीज होती है, छह से ज्यादा पॉसिबिलिटी नहीं होती, इसीलिए सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं। छह से ज्यादा पॉसिबिलिटी नहीं, इसलिए सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। क्योंकि देख लो हमने रेशियोज निकाले, सिक्स पॉसिबिलिटी आई और हर पॉसिबिलिटी का एक नाम लिख देंगे। देखो स्टार्ट करेंगे हम साइन से। यू नीचे आना है, साइन, फिर बात आएगी कॉस की, फिर बात आएगी टेन की, फिर देखो नीचे उतर गए, वापस ऊपर चढ़ेंगे, यहां लिखो कॉट, वापस ऊपर जाएं, यहां लिखो सेक और यहां लिखो कॉसेक। तो देख लीजिए साइन क्या है, पी बाई एच, यानी पहला वाला, तो ये वाली वैल्यू हो गई साइन थीटा, ये वाली वैल्यू हो गई कॉस थीटा। देख लीजिए बेस अपॉन हाइपोटेनियस, यू नीचे आएंगे cos theta, base upon hypotenuse. देखो बोल क्या रहा है, ऊपर बेस है नीचे हाइपोटेनियस है, तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस क्या होता है, cos theta. Next perpendicular upon base, तो देखो परपेंडिकुलर ऊपर है ना, तो perpendicular upon base tan theta. अब देखिए बेस अपॉन परपेंडिकुलर, अब चीजें बदल गई है। बेस अपॉन परपेंडिकुलर, देखो बेस है, पहले क्या है, बेस है, तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर ऐसे जाएगा और वो होता है कॉट थीटा। क्या होता है, प्यारा प्यारा कॉट ऑफ थीटा। नेक्स्ट है हाइपोटेनियस अपॉन बेस, ये भी ऐसे ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा सेक थीटा। नेक्स्ट है हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, देखिए ये वाला ऐसे जा रहा है तो हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर हो जाएगा कॉसेक थीटा। आप इसी ऑर्डर से याद करेंगे अच्छा रहेगा। बुक में थोड़ा आगे पीछे दिया हुआ है, बुक में देखिए ऐसे दिया हुआ होगा साइन कॉस टेन और फिर आपको दिया हुआ होगा कॉसेक सेक और कॉट। आप इस रेशो को याद नहीं करेंगे, जैसे हम बता रहे हैं वैसे याद करेंगे। मोस्टली टीचर ऐसे ही बताते हैं, क्योंकि रीजन आपको टेबल की फॉर्मेशन और याद करने में अच्छा रहता है, फॉर्मूलेस को रीड करने में और समझने में हेल्प मिलती है। ठीक है, तो इसको दोबारा से लिखेंगे। ये तो मैंने बताया कि भाई ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज सिक्स ही क्यों होते हैं, इनको बोलते क्या है, ट्राइगोनोमेट्रिक ratios. और यहाँ पे ये क्वेश्चन अराइज हो जाता है कई बार कि कोई आपसे पूछ ले कि भाई ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज तूने पढ़ लिए, एक चैप्टर तूने कंप्लीट कर लिया, अब ये बात बता दे भैया कि ये छह ही क्यों होते हैं, सिक्स ही क्यों होते हैं। आप अपने भाई बहन से पूछ लेना, तो वो कई देर, अ, सिर खुजाएगा, यूं करेगा, फिर पता नहीं क्या आंसर देगा। जो आपका बड़ा भाई बहन साइंस ले रखी है उसको पूछ सकते हो, या टेंथ पास आउट है उसको भी पूछ सकते हो। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि थ्री साइड्स होती हैं, उनसे रेशियोज का फॉर्मेशन ओनली सिक्स ही हो सकता है। इन थ्री साइड्स से परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस से मैक्सिमम सिक्स रेशियो ही बन सकते हैं, इसलिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू सिक्स ही होती है। तो अब याद करेंगे अच्छे से, दोबारा से उस टेबल को बनाएंगे। पढ़ ले बेटा पढ़ ले, हार्ड हार्ड बुक्स, इसको ऐसे याद करेंगे, या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, इस ट्रिक से इस वाली टेबल को याद करेंगे। फिर इसके ऊपर लिखेंगे साइन, फिर लिखेंगे कॉस, फिर लिखेंगे टेन, यहां नीचे लिखेंगे कॉट, यहां लिखेंगे सेक, यहां लिखेंगे कॉसेक।
अब देखो साइन ऊपर है ना, तो ऊपर से नीचे आएंगे, तो पहला रेशियो होता है साइन ऑफ थीटा, तो कितना आ जाएगा नीचे की तरफ पी अपॉन एच, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। फिर बात करेंगे कॉस थीटा की, ठीक है। अब देखो जो नोटेशंस चलेंगे ना वो बार बार परपेंडिकुलर या हाइपोटेनियस लिखूंगा, पी और एच शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे, काम खत्म करेंगे। कॉस थीटा, कॉस कहां है, ये रहा कॉस, देखो नीचे आएगा base upon hypotenuse. Tan theta की वैल्यू की बात करेंगे हम, तो देखिए टेन ये रहा, नीचे लेके आएंगे तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस आंसर पाएंगे। कॉट थीटा, और फिर हम बात करेंगे हमारे प्यारे सेक भैया की, और फिर हम बात करेंगे कॉसेक भैया की। तो देखिए कॉट कहाँ है, कॉट ये रहा, ऊपर भेजेंगे base upon hypo, sorry base upon perpendicular. Sec ये रहा, इसको भी ऊपर भेज दीजिए बढ़िया से, हाइपोटेनियस अपॉन बेस, इसको भी ऊपर भेज दें, इसके साथ ऐसे थोड़ी कर सकते हैं नमक हरामी। तो कॉसेक क्या हो जाएगा, ये सिक्स रेशियोज है, इनको याद करना है। और आज हम एक ही एलिमेंट्री क्वेश्चन करेंगे अच्छा सा, जिसके बेसिस पे हम, अ, थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री सीख लेंगे, बाकी का हम कल करेंगे अच्छे से स्टार्ट। देखिए कैसे करते हैं, आज बेसिक कर रहे हैं बिल्कुल। मैंने आपको बोला कि सर, अ, ये जो साइड है ये एक ट्राइंगल है, इस पर्टिकुलर ट्राइंगल की बात कर रहे हैं। यहां पे मैंने आपको बोला कि ये वाला एंगल थीटा है इसका, ये वाली साइड इसकी आपको मैंने दे दी सपोज, अ, इसको आप ले लीजिए 17, ठीक है, और इस वाली साइड को आप ले लीजिए 15। और मैंने आपसे पूछा कि सर वैल्यू बताइए मुझे, अ, यहाँ पे क्वेश्चन लिख लीजिए, question number 1, find the, find the value of all trigonometric ratios. मतलब आपको क्या पूछा है कि सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो है उनकी वैल्यू फाइंड आउट कीजिए, बताइए कितनी आएगी। तो यार मेरे पास में ट्राइंगल है, ठीक है, ये सबसे लॉन्गेस्ट साइड दिख रही है तो ये एंगल 90 हो जाएगा। तो अब मुझे सारी साइड्स पता करनी होगी कि परपेंडिकुलर क्या है, बेस क्या है, ये सब पता करना होगा और उसके बाद में फॉर्मूले में रखना होगा। तो पहले मैं फॉर्मूला लिख लेता हूं यहाँ पे। साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए मुझे याद है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, जनता की भारी डिमांड और उनके समझने के लिए मैं फिर से टेबल बनाऊंगा। आप भी शुरू शुरू में टेबल को भरपूर मात्रा में बनाएं, प्रचुर मात्रा में बनाएं।
मस्त शब्द है ना हिंदी के, भरपूर प्रचुर, अच्छे लगते हैं। खैर छोड़ो, फॉर्मूला या टेबल परपेंडिकुलर या पीबीपी एचएचबी, पढ़ ले बेटा पढ़ ले, हार्ड हार्ड बुक्स। तो पहला होता है साइन, तो साइन आएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस यानी कि P upon H. Cos theta आ जाएगा मेरा प्यारा सा, कॉस होता है सेकंड वाला, देखो साइन यहाँ, कॉस यहाँ, टेन यहाँ, कॉट नीचे, सेक नीचे, कॉसेक नीचे। तो देखिए sine theta P by H होता है, फिर नेक्स्ट वाला बी बाई एच हो जाएगा कॉस थीटा। टेन थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, देखिए टेबल में वही आ रही है। कोट थीटा की value B by P, cot से क्या होता है वापस रिवर्स चालू हो जाता है। सेक थीटा की value H upon B, hypotenuse upon base, और सिमिलरली हम बात करें कॉसेक के लिए तो हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, देख लीजिए टेबल के अंदर यही वैल्यूज आ रही है। पहले ऐसे जाते हैं और फिर उल्टा, <clears throat> तो ये वैल्यूज आ गई। अब मैं इसमें देखता हूं कि मुझे क्या-क्या गिवन है। तो देखिए सबसे लॉन्गेस्ट साइड आपकी हाइपोटेनियस होती है, तो h की वैल्यू 17 है, ठीक है सर, h की वैल्यू मेरे पास में आ गई 17। जिसपे दोनों एंगल्स होते हैं वो होता है बेस, तो 15 हो गया बेस यानी b। मेरे पास में p नहीं है, बेस की वैल्यू भी कितनी आ गई थी 15। अब p नहीं है तो p कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो हमारे जो इसके फाउंडर थे, इसके जनरेटर थे, हमारे बाबा पाइथागोरस, उनकी थ्योरम लगेगी, पाइथागोरियन थ्योरम। और पाइथागोरियन थ्योरम क्या बोलती है बच्चा कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equals to hypotenuse का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ हमने पहले से रेशियोज लिख के रख लिए हैं, तो यहाँ मैं कैलकुलेशन नहीं करूँगा, मैं यहाँ करूँगा। यहाँ पे मैंने पहले से जगह बना के रखी थी, तो उससे मैं वैल्यू फाइंड आउट करूँगा परपेंडिकुलर की, और यहाँ पे लिख दूँगा प्यार से। आइए करते हैं। तो दे रखा है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equals to hypotenuse का स्क्वायर, और ये हमारे पाइथागोरियन थ्योरम होती है पाइथागोरस बाबा द्वारा दिए। तो पाइथागोरस बाबा ने क्या बताया, ऐसी चीज, तो फाइंड आउट करते हैं। परपेंडिकुलर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो इसको पी स्क्वायर पड़ा रहने दिया क्योंकि मेरे पास इसकी कोई वैल्यू है नहीं। बेस का स्क्वायर यानी बी का स्क्वायर, बेस की वैल्यू है मेरे पास 15, तो ये हो जाएगा 15 का स्क्वायर। हाइपोटेनियस की भी वैल्यू है मेरे पास में, तो एच का स्क्वायर यानी 17 का स्क्वायर। और आप सभी को ये स्क्वायर तो याद ही होंगे, 15 का स्क्वायर 225, ये स्क्वायर 289, भाई 17 का स्क्वायर 289 होता है। अब इसको इधर कूदा देते हैं, फेंक देते हैं, तो ये हो जाएगा 289 माइनस 225 यानी कि 225 आ जाएगा 64। मैंने शायद 80 का लिख दिया कुछ, बट 64 आएगा, ठीक है।
कितना आंसर आएगा? 64। जैसे ही हम 289 में से 225 माइनस करेंगे आंसर आएगा 64। ये 64 है, 9 नहीं है, ध्यान रखना। P square is equal to 64 है, तो P की वैल्यू क्या आएगी? अंडर रूट 64। तो यहाँ से वैल्यू निकल के आई प्लस माइनस एट। तो अब आप होशियार लोग बताओ कि प्लस एट लेंगे या माइनस एट लेंगे? भाई P की वैल्यू प्लस एट लिखोगे तो भी P का स्क्वायर क्या आएगा? 64। P की वैल्यू माइनस एट लिखोगे तो भी स्क्वायर क्या आएगा? 64। तो कौन सा होशियार बच्चा कहेगा कि प्लस आएगा और कौन सा नालायक बच्चा कहेगा कि माइनस आएगा? सर आप लोगों को पता है कि ये ट्राइंगल है और ट्राइंगल है दैट मीन्स ये एक लेंथ है और लेंथ कभी भी नेगेटिव नहीं होती, ये बात आपको पता है। तो यहाँ से हम पॉजिटिव वाली वैल्यू लेंगे because the perpendicular is the length of a triangle, ठीक है, और लेंथ कांट बी नेगेटिव, तो हम जो P है उसकी वैल्यू प्लस वाला 8 कंसीडर करेंगे। अब हमारे पास सारी की सारी वैल्यूज हैं तो हम सारे के सारे आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो साइन थीटा की वैल्यू लिखेंगे हम <clears throat> परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर क्या है 8 और हाइपोटेनियस क्या है 17। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 8 बाय 17। यहाँ पे देखिए कॉस थीटा की वैल्यू बेस अपॉन हाइपोटेनियस 15 अपॉन 17 हो जाएगा। प्यारे बच्चों बोलो हाँ कि ना? ठीक है सर। तो टेन थीटा की वैल्यू क्या होती है? देखिए टेन थीटा कहाँ है? Perpendicular upon base, perpendicular 8, base आपका 15, तो ये हो जाएगा 8 बाई 15। सिमिलरली बात करेंगे कॉट थीटा की, तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है, बेस 15 है, परपेंडिकुलर 8 है, ठीक है सर। अब बात करते हैं नेक्स्ट इन दोनों की। तो देखिए हाइपोटेनियस अपॉन बेस होता है सेक थीटा, हाइपोटेनियस की वैल्यू 15, सॉरी 17 और ये 15, तो ये हो जाएगा, चलिए कलर चेंज करता हूं, शायद ब्लैक ब्लैक साथ में आ जाएगा, 17 अपॉन 15, और यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी जो कॉसेक थीटा है हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर यानी कि 17 अपॉन 8। तो इस तरीके से सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज फाइंड आउट किए जाते हैं और ये है very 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 elementary questions of trigonometry. Trigonometry बहुत अच्छी ब्रांच है मैथमेटिक्स की, one of the finest branch of mathematics, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन जो आपको होमवर्क में करके लाना है, आपको ट्राइंगल दे रखा होगा इस तरीके का। पहला क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन आपको होमवर्क में मिलने वाले हैं। ये है आपका थीटा, ये साइड है आपकी 12, ये है 13, और आपका होमवर्क रहेगा find all the trigonometric ratios. कौन से रेशियोज? Trigonometric ratios. एक्सेंट अपन कोई भी पकड़ सकते हैं, अपन बहुत होशियार है इस मामले में।
ये फोर है, ये थ्री है, ये थीटा है। आपको यहाँ पे भी क्या करना है, फाइंड ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक ratios. ठीक है, एक क्वेश्चन और दे दें क्या? दे ही देते हैं, जगह पड़ी है तो। फाइंड ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक ratios, ठीक है, और ट्राइंगल कुछ ऐसा आएगा, ये साइड 24 है, ये साइड 10 है, और इस बार थीटा दे देते हैं यहाँ, और एंगल ऐसे जाता है क्योंकि एंगल होता है एंटी क्लॉकवाइज। और इसी के साथ आपकी प्यारी सी क्लास हो गई है खत्म। तो thanks for watching video and your patience. और सुनिए बात को ध्यान से, आज आपके, अ, ट्रिग्नोमेट्री की फर्स्ट क्लास थी, एलिमेंट्री क्लास है, हम जीरो टू हाई लेवल जाएँगे। सबसे पहले हम एनसीईआरटी को सॉल्व करेंगे बहुत अच्छे से, ये कॉन्सेप्चुअल क्लास थी, एनसीईआरटी एग्जाम्पल्स को भी सॉल्व करेंगे, एग्जाम्पल्स को, उसके बाद एक्सरसाइजेस को, उनके क्वेश्चंस को, कुछ क्वेश्चंस हम आर डी शर्मा के करेंगे, कुछ हम एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के करेंगे, तो बहुत ही अच्छे तरीके से करेंगे। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे, पेपर्स करेंगे, क्या आता है बेसिक के अंदर वो भी डिस्कस करेंगे, लास्ट में क्या आता है स्टैंडर्ड के अंदर वो भी डिस्कस करेंगे। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे श्याम और जय हिंद, जय भारत।